नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 19 अक्टूबर 2023 गुरुवार का दिन है। आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि नक्षत्र है ज्येष्ठा। शोभन नामक योग बन रहा है और अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह तैंतालीस से दोपहर बारह अट्ठाईस तक। राहु काल का समय दोपहर एक तीस से शाम तीन बजे तक। राहु काल के समय में कोई भी नहीं और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। बात करते हैं आज के राशिफल की। तो मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए ठीक है। आज स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और आज पारिवारिक समस्या हल्की फुल्की परेशान करेगी। दूसरी तरफ दूसरों के साथ खुशी बांटने से स्वास्थ्य आज खिलने वाला है कम से कम। तो आज खुश रहिए, आनंदित रहिए और खर्चों पर कंट्रोल रखिए, क्योंकि दिल खोल कर व्यय करेंगे तो टेंशन में आ जाएंगे। और दूसरा बात, खुले दिल से अपनी बातें अपने दोस्तों के साथ जरूर रखिएगा। अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं तो आज आपका लव फरिश्ते के रूप में आपके सामने आएगा, बहुत सारे टेंशन से बाहर भी निकालेगा, बहुत सारा आपको सपोर्ट करेगा बहुत सारे मामलों में। तो मन पर काबू रखना आपको सीखना होगा। और आज वैवाहिक जीवन उत्तम है, तो यहाँ टेंशन नहीं है। और आज पारिवारिक समस्या हल्की फुल्की है, तो इसका थोड़ा सा ख्याल रखने की आवश्यकता होगी। हालांकि प्रसन्नता है कुछ मामलों में और संतान के किसी परीक्षा के परिणाम आने से आप प्रसन्न भी हैं। वैसे नौकरी कर रहे हैं तो विदेश से नौकरी के ऑफर आ सकते हैं, लेकिन जो लोग विद्यार्थी हैं उनके लिए खासकर थोड़ा सा पढ़ाई लिखाई पे ज़्यादा फोकस बनाए रखना होगा। हालांकि सबका साथ मिल रहा है, लेकिन पढ़ाई लिखाई पे फोकस बनाए रखें, गायत्री मंत्र जरूर पढ़ें और धन के खर्चों पर बहुत कंट्रोल रखने की आवश्यकता होगी। आज आपके लिए खासकर शीघ्रगामी वाहन से का प्रयोग से सावधानी बरतना होगा और आवेश में आकर कोई भी निर्णय नहीं लेना है। वाहन खुद से चलाते हैं तो भी संभल कर चलाना है। नौकरी की तलाश में तो शुभ सूचना तो मिलेगी, लेकिन सामाजिक स्तर पर एक नई पहचान मिलेगी, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा, आपका मन प्रफुल्लित रहेगा और आज व्यापार के क्षेत्र में भी लाभ होगा। आज आपने किसी से कर्जा लिया है तो वहां से आराम मिलता हुआ आज आपको दिख रहा है। कर्जों की समस्या से मुश्किल से आप बाहर निकालेंगे। तो आपका कोई पड़ोसी आज आपसे उधार मांगने आ सकता है। आपको सलाह दी जाती है कि उधार देने से पहले विश्वसनीयता अवश्य जांच लीजिए, नहीं तो हानि होगा। और आज किसी भी कीमत पर मीठी यादों को ही याद करें, बुरी चीज़ों को पीछे छोड़ दें, क्योंकि वो सिर्फ दुख देगा और अच्छी चीज़ें सिर्फ आपको सुकून देगा। तो क्यों ना अच्छी चीज़ों को लिया जाए। और आज ससुराल पक्ष से कुछ ऐसे समाचार मिलेंगे जो आपको थोड़ा सा टेंशन में डाल सकता है, तो यहाँ पर थोड़ा संभलना है। हालांकि आज केले का दान करें तो बहुत सारी मुश्किलों से बाहर निकल पाएंगे। तो स्वास्थ्य में हल्की फुल्की नरमी है और आज नशे से दूर रहिएगा, वाहन खुद से चलाते हैं जरा संभल के। और आज जहाँ पर प्रदूषण है ऐसे जगह पे मत जाइएगा, नहीं तो सांसों की मुश्किल परेशान कर सकती है। मेहमानों का निरादर मत कीजिएगा। कानूनी समस्या हल्की फुल्की है, लेकिन हर काम सरलता से जरूर संपन्न होगा। पुरानी बातों को याद कर आज समय बर्बाद ना करें, जो वर्तमान में है उस पर ध्यान दें और अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना है। याद रखें, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बहुत नुकसान में डालेगा। इसमें पॉजिटिव एनर्जी की आवश्यकता है। दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें।
और सीखना कभी बंद मत करें, जो भी सीखने का हो उम्र उसके लिए खत्म नहीं होती। शुभ रंग नीला, भाग्य साथ निभाएगा बासठ प्रतिशत, भाग्यांक छह है। थोड़ा सा आराम कीजिए, मानसिक दबाव थोड़ा बहुत है, लेकिन आज किसी को उधार ना दें। जीवन साथी की लापरवाही हल्की फुल्की मुश्किलें आपको डालेगी जीवन में, लेकिन जरूरत से ज़्यादा चिंता ना करें, समय के साथ सब कुछ बेहतर हो जाएगा और समय की कमी के कारण हो सकता है आप अपनों को समय ना दे पाए, ध्यान रखें। कीमती समय का सदुपयोग करना है। लव लाइफ वैसे ठीक है, पर संभल के बोलिएगा। फिलहाल विदा लेते हैं, धन्यवाद।